प्रिय मित्रों नमस्कार, मैं अपने यूट्यूब चैनल वास्तुआ में आपका फिर से वेलकम करता हूं। और आज हम लोग बात करते हैं अपने यहाँ पुष्प फ्लावर यानी फूल का बड़ा महत्व है। आपने कभी सोचा कि आप घर में जो फूल रखते हैं उससे भी आपकी वास्तु दोष समाप्त होती है और आपके जीवन की परेशानियां भी दूर होती हैं। कुछ ऐसे पुष्प हैं, कुछ ऐसे फ्लावर हैं जिसके बारे में मैं आपको कुछ टिप्स दूंगा, जिस फूल को आप अपने घर में रखें जिसके कारण आपकी टेंशन और वास्तु दोष दोनों समाप्त हो जाएगी। तो प्रिय मित्रों, आप इस वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा और आपको आज हम लोग बात करेंगे कि पुष्प से भी यानी कि फ्लावर घर में रखने से भी हमारे जीवन में वास्तु दोष और मानसिक शांति मिलती है। पहला पुष्प है मोगरा। आपने सुना होगा मोगरे के फूल गर्मियों में खिलते हैं। जब समर का समय होता है तो ये फूल खिलता है। इसकी भीनी भीनी यानी कि हल्की हल्की जो सुगंध है वो तन और मन दोनों को ठंडक का एहसास कराती है। इसके साथ ही मोगरा के फूल की खुशबू दिमाग को यानी कि आपके मस्तिष्क को तरोताजा बना देती है, माइंड बिल्कुल फ्रेश कर देता है। और गुस जैसे ही आपका माइंड फ्रेश होता है गुस्सा शांत होता है और गुस्सा शांत होने से घर का माहौल पॉजिटिव बन जाता है। दूसरा फ्लावर फूल क्या है? गुलाब। ये गुलाब का यानी कि रोज, गुलाब को प्रेम का प्रतीक माना जाता है। और आजकल ऐसे भी गुलाब में अलग-अलग कलर्स आ गए हैं, रेड है, पिंक है, व्हाइट है, ब्लैक है, ग्रीन है, हर तरीके के गुलाब अब मिलने लगे हैं। तो ये प्रेम का कलर माना जाता है या गुलाब जो फूल है वो प्रेम के प्रतीक माना जाता है। ये फूल औषधीय गुणों से पूरा भरपूर होता है। गुलाब की खुशबू से न सिर्फ मन शांत होता है बल्कि आपकी टेंशन यानी कि तनाव भी दूर हो जाता है और रिश्तों में आपको मिठास पैदा करता है। चमेली, अमूमन चमेली सभी जगह पाए जाते हैं, लेकिन घर के आंगन में इसका होना खुशबुओं की दस्तक देता है। इसके घर आंगन में होने से आपके विचारों और भावों में सकारात्मक बदलाव होने लगते हैं, पॉजिटिव एनर्जी मिलती है। इस फूल की खुशबू से तनाव रहित माहौल पैदा होता है और आप स्वस्थ होते हैं। एक आपने सुना होगा पारिजात का फूल। जिस घर में पारिजात के फूल होते हैं वहां हमेशा शांति और समृद्धि का निवास होता है। पारिजात के फूलों को हर श्रृंगार भी कहा जाता है। ये चमत्कारी फूल सिर्फ रात में ही खिलते हैं और सुबह अपने आप पेड़ से टूटकर गिर जाते हैं। तो भारत में जब ये सुबह रात को खिलते हैं तो सुबह लोग नीचे एक छोटा सा कपड़ा बिछा देता है और उस कपड़े पर फ्लावर गिरते हैं और उस फ्लावर को ला करके भगवान को लोग चढ़ाते हैं। और आयुर्वेद में, आयुर्वेद के अनुकूल अगर देखें तो इसके अनुसार फूलों में स्ट्रेस दूर करने की क्षमता और दिव्य औषधीय गुण को पाए जाते हैं, जो हमारे मस्तिष्क को और व्यवहार को और शरीर को तरोजा ताजा बना के रखती है। चंपा, चंपा के फूल पूजा के लिए भी उपयोगी होते हैं। चंपा का पौधा वातावरण को शुद्ध करने के लिए लगाया जाता है। चंपा के फूलों का उपयोग कई बीमारियों को दूर करने के लिए भी प्रयोग किया जाता है। तो आप मोगरा, गुलाब, चमेली, पारिजात, चंपा, इन फूलों को अपने घर में जरूर लगाएं। आपका वास्तु दोष दूर होगा, आप स्फूर्तिवान होंगे, माइंड आपका शार्प होगा और अच्छा कार्य कर पाएंगे। आपके बच्चे भी इसका लाभ उठा सकते हैं। प्रिय मित्रों, मेरे यूट्यूब चैनल वास्तुआ को आप जरूर सब्सक्राइब करें, शेयर करें। आपको नोटिफिकेशन कल के वीडियो के लिए जरूर आएगा, आप उसे देख सकेंगे। ओम नमस्कार।